SUBSCRIBE कीजिए Technical yaar YouTube channel को, बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों, अगर आप Airtel payment bank से किसी के बैंक अकाउंट में पैसा भेजना चाहते हैं तो आप iss video को पूरा देखें। iss video में मैं आप सभी को लाइव प्रूफ करके दिखाने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। गाइस, हमारे पास हमारा दूसरा बैंक अकाउंट है जो कि है एसबीआई का। इसी में हम पैसे भेजेंगे। पेटीएम पर मैं इसीलिए आया ताकि मैं सबसे पहले आपको दिखा दूं अभी हमारे पास एसबीआई का अकाउंट में कितना बैलेंस है और अभी जो मैं बैलेंस वहाँ से भेजूँगा वो बाद में बढ़ेगा या नहीं, वो आप लाइव देख लोगे। तो यहाँ पे हम अपना एम पिन को टाइप कर दिए। यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारे एसबीआई अकाउंट में पाँच सौ छब्बीस रुपये उनासी पैसे हैं। ओके, तो अब चलिए हम चलते हैं एयरटेल ऐप पर और यहाँ से जो है हम पैसे को भेजेंगे और यहाँ पर जो है पैसे बढ़ेगा। ओके, तो एयरटेल ऐप को ओपन कर चुके हैं। यहाँ पर जो रिचार्ज का ऑप्शन है यहाँ पर रॉ का, बस आप इस पर क्लिक कर दो। उसके बाद यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन खुल जाएंगे। यहाँ पे जो है send money मिलेंगे, आप इस पर क्लिक कर देना। हमारे पास अभी कितने बैलेंस है ये आप ध्यान से देख लेना। यहाँ पर हमारे पास ओनली एक सौ चौवन रुपये नौ पैसे है। ओके, उसके बाद हम send money पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दिए जाएंगे, शॉप, पर्सनल, बैंक। तो अभी हम बैंक में सेंड करेंगे तो बैंक पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आपको उसका नाम डाल देना है जिस नाम से आप पैसे को भेजना चाहते हैं, जिसका अकाउंट में। ओके, तो हमारा दूसरा जो नाम है वो हमारे बैंक अकाउंट का वो नीतीश है। तो चलिए हम टाइप कर देते हैं N I T I S H. उसके बाद यहाँ पे हम टाइप कर देते हैं कुमार। बैंक अकाउंट में यहाँ पे हम सेलेक्ट कर लेते हैं स्टेट बैंक या एसबीआई भी हम लिख देंगे तो आ ही आ ही जाएगा ये, वैसे नहीं आ रहा है। तो S T A T E State Bank, State Bank of India, तो ये आ चुका है। उसके बाद यहाँ पे अकाउंट नंबर डालना है, तो चलिए हम अकाउंट नंबर डाल देते हैं। तो अकाउंट नंबर डालने के बाद यहाँ पे जो है एक फ़ोन नंबर डालना है। अब यहाँ पर आप उसका फ़ोन नंबर डालें जिसके अकाउंट में आप अभी पैसा भेजने वाले हो। तो यहाँ पे चलिए हम टाइप कर देते हैं। उसके बाद प्रोसीड वाले बटन में आपको क्लिक कर देना है। तो ये अकाउंट नंबर आ जाएंगे और यहाँ पे आप कितना अमाउंट सेंड करना चाहते हैं वो आप सेलेक्ट करें। तो मैं दस रुपये करने वाला हूँ और छब्बीस रुपये वहाँ पे है, पाँच सौ छब्बीस रुपये। अभी मैं आपको फिर से दिखा दे रहा हूँ, पाँच सौ छब्बीस है ओनली, देख लो ध्यान से। और यहाँ पे अभी हम दस रुपये और ऐड करेंगे तो ये अमाउंट जाएंगे हमारे अकाउंट में दस रुपये और इसका जो चार्जेस है ज़ीरो पॉइंट वन है। तो अब हम प्रोसीड वाले बटन में क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर आपको अपना एम पिन टाइप करना है।
उसके बाद यहाँ पर देख लो फिर से यहाँ पे हमारे पास एक सौ चौवन रुपये नौ पैसे हैं। यहाँ पे हम ऐड करेंगे यहाँ पर इस ब्लू वाले बटन पे और प्रोग्रेसिंग पेमेंट, और यहाँ पे दस रुपये इन्होंने सक्सेसफुली सेंड कर दिया। और ये जो है ट्रांजैक्शन आईडी है और यहाँ पर जो है डेट है लाइव। अब चलिए हम ओपन करते हैं दोबारा से इस एप्लीकेशन को और यहाँ से हम आपको दिखाते हैं। यहाँ से हमें फिर से आना होगा पासबुक में चेक, और यहाँ पे जो भी कोड है आपका डालना होता है। उसके बाद यहाँ पे जो है हमारे पास देख सकते हैं कि पाँच सौ छत्तीस रुपये हो चुका है उनासी पैसे, जो कि पहले था पाँच सौ छब्बीस रुपये उनासी पैसे, तो दस रुपये यहाँ से इजीली ऐड हो गया। वहाँ पे मैंने पैसे को भेजा और यहाँ पे जो है पैसे आ गया। अब यहाँ पर मैसेज भी आ गए होंगे। तो ये जो मैसेज है जस्ट now, ये हमारे बैंक अकाउंट से लिंक था, जिस पे आया है दस रुपये जो है इन्होंने ऐड कर दिया। तो कुछ इसी तरीके से आप जो है Airtel payment bank से पैसे को किसी के बैंक अकाउंट में भेज सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा आप हमें नीचे में comment करके बता सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। चैनल पे नए हैं आप इस चैनल को SUBSCRIBE कर लेना ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thanks for watching. Good bye. Vande Mataram.